हाय एवरीवन, कैसे हो आप सब? फ्रेंड्स, ये देखिए Jalebi. अब भी अभी मार्केट से लाए हैं। नहीं, बिल्कुल भी नहीं। आपको लगा ना कि मार्केट वाली Jalebi है। ये Jalebi बनाई है हमने आज और अभी इंस्टेंट घर पर, और आज यही रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो लीजिए, हमने यहाँ पर रख लिया एक पैन, और पैन में हम डालेंगे एक कप शुगर। माप आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, अगर आप बनाने जा रहे हैं चाशनी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। माप दिखाने से मेरा ये मतलब है कि जितना हमने शुगर लिया है, वो कटोरी हो, कप हो, गिलास हो, उतना ही आपने पानी डालना है। तो जितना मैंने शुगर लिया था उसी कप से मैंने पानी इसमें ऐड कर लिया। यहाँ हम गैस कर रहे हैं ऑन, और पैन को रख दिया हमने गैस पर। और इसमें हम डालेंगे कुछ धागे में डाल रही हूँ सेफ्रॉन के केसर। इससे कलर बहुत अच्छा आता है और खुशबू भी बहुत अच्छी आती है। अगर आपके पास नहीं है, स्किप कर दीजिए। इलायची पाउडर डाल सकते हैं, इलायची को ऐसे तोड़कर भी डाल सकते हैं, तो वो जैसे भी चाहे आप कर लें। और यहाँ पर देखिए इसका कलर कितना अच्छा है, उबाल आ चुका है। हमें ज़्यादा उबाल नहीं देना, इसको दो तीन उबाल ही लाने हैं। और चाशनी हमने तार वाली नहीं बनानी, हल्की सी बस चिपचिपी चाहिए। ये देखिए, बस इतनी चिपचिपी चाहिए कि हाथ बस चिपके। तो चाशनी रेडी हो गई। यहाँ पर मैंने ले लिया एक खाली बाउल, और खाली बाउल में मैं डाल रही हूँ एक कप मैदा। ये मेजरिंग कप है, तो आप जो भी लेंगे माप उसके हिसाब से क्वांटिटी को आप सेट कर लीजिए। तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ एक चम्मच घी, थोड़ा सा चम्मच में कम रह गया था इसलिए थोड़ा सा और डाल लूँगी मैं इसमें। तो ये प्योर घी है। और यहाँ पर लेंगे हम इनो का सैशे, और ध्यान रहे कि हमें पूरा नहीं डालना। अभी मैं आपको मेजरिंग स्पून से बताती हूँ कि कितना डालना है। ये देखिए मेरे पास छोटा सा ये मेजरिंग स्पून है, उसको भी आधे से भी थोड़ा सा कम मैंने ये लिया है। जो मैंने आपको मैदे का मेजर बताया है तो उस हिसाब से हमने ये इनो ऐड करा है। बहुत सिंपल और क्विक बनने वाली ये रेसिपी है। तो इनको हल्के हाथों से हम मिक्स करेंगे, थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे, एक घोल तैयार कर लेंगे। हल्के हाथों से ही हमने इसको घोलना है। खास ध्यान रखें घोल बिल्कुल पतला ना हो और बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी ना हो। अभी भी मुझे ये थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है, ये देखिए। तो थोड़ा सा पानी मैं इसमें और ऐड कर लेती हूँ, बहुत कम पानी डालेंगे।
और ये देखिए अब हमारे पास जो ये घोल रेडी हुआ है, बिल्कुल परफेक्ट है। ये देखिए, बस इतना है कि गिरना चाहिए इस तरह से, फ्लो से गिरना चाहिए ये, बस इतना रखना है हमने। और इसको बहुत जल्दी से रेडी करके नहीं रख लेना, जब आप बनाने लगे उसी वक्त इसको रेडी कीजिए। यहाँ पर मैंने ले लिया एक पैन। पैन जो है चौड़ा होना चाहिए ताकि इसमें हम जो ऑयल डाल रहे हैं, जो ऑयल में, ये देखिए यहाँ पर मैं पहले आपको बता देती हूँ, ये मैंने दूध का पैकेट था उसके अंदर ये सारा घोल डाल लिया है। और यहाँ पर इसको हम हल्का सा कट कर देंगे जितनी आपको मोटाई रखनी है Jalebi की। तो पैन में तेल थोड़ा रखेंगे और उसको बिल्कुल हल्के सेक पर ही हमने बनाना है। गैस चाहे तो आप एक बार गर्म करके बंद कर दीजिए, तेल गर्म नहीं होना चाहिए। इस तरह से हम इसको देखिए Jalebi को पकाते रहेंगे। और ये देखिए हमने Jalebi बना ली है। शेप थोड़ा हो सकती है, आड़ी टेढ़ी हो जाए, क्योंकि हम प्रोफेशनल तो नहीं है, लेकिन हाँ कोशिश करेंगे कि अच्छी बने। तो ज़रूरी नहीं है कि आपके पास कौन हो, आप दूध वाले पैकेट में डाल लीजिए या आपके पास कोई भी और जिपलॉक वाला पैकेट हो तो उसमें भी डाल सकते हैं। तेल को बार बार कहूँगी कि बिल्कुल लो पर ही पकाएँ आप, और बाद में जब Jalebi का आप ये बना लेते हैं Jalebi, तो उसके बाद आप चाहे तो तेज कर दीजिए। और एकदम से नहीं पलटना है आपने, जब आपको लगे कि एक साइड से पक गई है तब आपने इसको पलटना है। बहुत जल्दी नहीं करनी पलटने की। और ये देखिए कलर कितना अच्छा आया Jalebi का। यहाँ पर मैंने गैस मीडियम की हुई है, ध्यान रखें कि गैस स्लो ही रखनी है हम, ताकि Jalebi अंदर से पक भी जाए। तेज होगी तो एकदम से जल जाएगी और फ्लोट करने लगेगी ऊपर। तो ऑलमोस्ट ये रेडी होगी। ये चाशनी हमारी बन चुकी थी, देखिए कलर कितना अच्छा चाशनी का। तो मैं यहाँ पर इसको इसमें डाल दूँगी ये सारी Jalebi. यहाँ कैमरा एक जगह सेट है इसलिए मेरे को पैन को ही लाना पड़ा इधर। तो सारी Jalebi हमने चाशनी में डाल दी है। अब हम इसी तरह से दूसरी Jalebi भी रेडी कर लेंगे जब तक हमारी चाशनी में जो पड़ी Jalebi है वो पूरी अंदर से फिल हो जाएँगी। तो ये देखिए हमने दूसरा बैच भी इसी तरह से तैयार कर लेना है। यहाँ मैंने गैस बिल्कुल बंद कर दी थी, वापस से मैं इसको ऑन करूँगी। तो ये देखिए हमारा इस तरह से ये Jalebi रेडी हो रही है। बहुत आसानी से ये बन जाती हैं घर पर। जब चीज़ें इजी बन जाती हैं तो हम इनको कॉम्प्लिकेटेड क्यों करें। तो यहाँ पर हम निकाल लेंगे क्योंकि दूसरे हमारा जो बैच है वो रेडी हो चुका है और इनके अंदर जो है चाशनी पूरी फिल हो चुकी है। और कलर देखिए आप कितना सच में मेरे को खुद अच्छा लग रहा है कि हाँ फटाफट से बने और मैं ये खाऊं Jalebi. तो ये देखिए कितना प्यारा कलर आया है और कितनी अच्छे से बनकर तैयार हुई है गर्मा गर्म Jalebi. सेम प्रोसेस से हम ये Jalebi इसमें डाल देंगे।
यहाँ पर मैंने और Jalebi इसमें डाल दी है और धीरे धीरे अलट पलट इनको करते रहेंगे। ध्यान रखिए कि ये देखिए कैसे पाइप बना, यही मैं आपको दिखा रही हूँ कि ऐसे पाइप बनना चाहिए जिस वक्त आप इसको Jalebi को बना रहे होते हैं ना पैन में, तो वो बनना चाहिए ताकि जब हम इसको चाशनी में डालें तो इसमें चाशनी जो है बहुत अच्छे से फिल हो जाए। जब ये बिल्कुल गोल पाइप बनेगा, इसका चपटा हो जाएगा तो अच्छे से फिल नहीं होगा इसमें। और ये देखिए तीन Jalebi तो बिल्कुल डार्क है, एक लाइट है। ये कलर आपने खुद चूज करना है कि आप कैसे क्रिस्पी खाना चाहते हैं, किस तरह की। तो यहाँ देखिए रेडी होगी हमारी सारी Jalebi. और एक कप, छोटा सा मेजरिंग कप था, उससे देखिए इतनी सारी Jalebi बनी है और एक कप ही चाशनी। वो देखा आपने क्वांटिटी कितनी कम थी। तो I hope आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। तो वाह, देखिए मेरा तो खुद मन कर रहा है कि फटाफट से इनको खा लूं। तो मैं दिखाती हूँ यहाँ पर आपको, ये देखिए सारी Jalebi हमारी जो बनकर रेडी हुई है, अभी गर्म है। ये देखिए मैं ये दिखा रही थी किस तरह से कैसे ये पाइप बना है और इसके अंदर ये देखिए रस भी पूरा अच्छे से भरा है। अभी मैं आपको तोड़कर दिखाती हूँ। ये देखिए अंदर तक पूरा इसके अंदर जो चाशनी है वो गई है। ये देखिए कैसे निकल रहा है इसके अंदर से। मार्केट से भी ज्यादा अच्छी फ्रेश ये एकदम से बनी है। और ये देखिए कितनी क्रिस्प है। और ये क्रिस्प मैं दिखाती हूँ आपको ये तोड़ के। मेरे को साउंड आ रही है लेकिन आपको शायद नहीं आ रही होगी, लेकिन मैं बता सकती हूँ आपको कि ये बहुत अच्छी रेडी हुई है हमारी Jalebi बन करके। और बहुत सिंपल रेसिपी है, quick and easy recipe है। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर ये रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक और शेयर कीजिएगा। Thank you for watching this video. Bye bye.